तो आप लोगों का वापस से स्वागत है मेरी इस नई वीडियो में। आज की वीडियो में हम Toyota Fortuner और XUV700 जो अभी चौदह अगस्त को लॉन्च हुई है, उन दोनों को टक्कर देने वाले हैं, <laughs> मतलब उन दोनों का वर्सेस कराने वाले हैं। तो इस वीडियो को फिर शुरू करते हैं। तो Fortuner जो है वो टोयोटा कंपनी की एक एसयूवी है जो कि इंडिया के अंदर बहुत पहले समय से है, और जो XUV700 है वो इंडियन ब्रांड Mahindra की है जो अभी हाल ही में लॉन्च हुई है। ये फ़िलहाल शोरूम तक भी नहीं आई है, लेकिन इसमें जो स्पेसिफिकेशंस बताए गए हैं XUV700 में, मैं उस हिसाब से बता सकता हूँ कि Mahindra की जो XUV700 है वो पूरी की पूरी टक्कर दे सकती है Fortuner को। और इसके प्राइसेस भी बहुत ही ज़्यादा एक दूसरे से डिफ़र करते हैं, लेकिन अगर प्राइसेस को ना देखा जाए, इसके फीचर्स वगैरह को देखा जाए, तो ये दोनों एक दूसरे को बहुत ही अच्छे से टक्कर देंगे। वैसे XUV700 की जो प्राइस है वो तो सफारी और हैरियर के बराबर में आती है, लेकिन फिर भी आप उसको अगर देखें एक बार तो आपको वो भी पसंद आएगा। इस वीडियो का मैं लिंक आपको दे दूंगा जिससे आप XUV700 को डायरेक्ट Mahindra के चैनल पर जाके देख सकते हैं। तो जो Fortuner है टोयोटा की वो बहुत पहले से है, जिसमें आपको ऑल व्हील ड्राइव और टू व्हील ड्राइव दोनों का ही ऑप्शन आपको इसमें मिलता है। यह पूरी तरह से ऑफ रोडिंग कार है। आप इसको आप कई वीडियोस में ऐसे देख भी सकते हैं जो पूरी तरह से ऑफ रोडिंग में चल रही है। कई वीडियोस में आप ऐसे भी देख सकते हैं कि यह मुश्किल से मुश्किल जगह से भी निकल चुकी है, क्योंकि ये ऑल व्हील ड्राइव ऑप्शन में भी अवेलेबल में आती है। लेकिन जो Mahindra XUV700 है उसमें भी बताया गया है ये टू व्हील ड्राइव और ऑल व्हील ड्राइव दोनों ही ऑप्शन में मिलेगा। जबकि Fortuner में जो इंजन है वो कम पावरफुल बताई जा रही है और Mahindra XUV700 में जो इंजन है वो ज़्यादा पावरफुल बताई जा रही है, जो कि अपनी सेगमेंट की सबसे पावरफुल इंजन अब तक की है। Fortuner में आपको 2.7 लीटर का पेट्रोल इंजन मिलेगा और 2.8 लीटर का आपको एक डीजल इंजन मिलेगा। और XUV700 में आपको 2 लीटर का पेट्रोल इंजन और 2.2 लीटर का डीजल इंजन मिलेगा। लेकिन बात यहीं पे आती है कि 2.7 लीटर का जो पेट्रोल इंजन है Fortuner में वो 166 PS की पावर जनरेट करती है, जबकि जो 2 लीटर का पेट्रोल इंजन XUV700 में है वो 200 PS तक की पावर जनरेट करती है, जो कि आप इंजन के डिफरेंस को देख सकते हैं। वहीं 2.8 लीटर का जो डीजल इंजन है आपके Fortuner में वो 204 PS की पावर जनरेट करती है, जबकि इसके उल्टा XUV700 में जो 2.2 लीटर का डीजल इंजन है वो 155 PS की पावर जनरेट करती है। इसमें भी डिफरेंस थोड़े हैं, लेकिन इसकी पावर ज़्यादा बताई जा रही है। साथ ही आपको जो ऑल व्हील ड्राइव का ऑप्शन मिलेगा ये सिर्फ डीजल इंजन में ही मिलेगा। ये XUV700 का नहीं है जो डीजल इंजन में मिलेगा, ये Fortuner में आपको सिर्फ डीजल इंजन में मिलेगा ऑल व्हील ड्राइव का। दोनों ही गाड़ियों में आपको 6 स्पीड मैनुअल और 6 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन देखने को मिल जाते हैं। इसमें आपको 7 सीटर मिलता है Fortuner में, जबकि XUV700 में बताया गया है कि इसमें 5 सीटर और 7 सीटर अलग अलग वेरिएंट्स आएंगे। आपको पेट्रोल और डीजल दोनों में ही Fortuner मिलती है, जबकि XUV700 भी आपको दोनों में ही मिलती है। Fortuner में आपको पीक 500 तक एन एम तक की टॉर्क मिल सकती है, लेकिन XUV700 में आपको पीक 450 एन एम तक की टॉर्क मिलती है, जो कि ऑटोमेटिक वेरिएंट में है, वो भी डीजल का।
दोनों ही गाड़ियों में आपको best diamond cut alloy wheels दिए गए हैं 18 इंचेस के, जो कि दिखने में बहुत ही अच्छे दिखते हैं। अभी जो हाल ही में XUV700 के एलॉय कट व्हील्स आए हैं वो बहुत ही अच्छे दिख रहे हैं। इन सबसे याद आया कि अगर आपने मेरी पुरानी वीडियो नहीं देखी है जो कि XUV700 के लॉन्च के तुरंत बाद निकली है, तो आप उसे जाकर देख सकते हैं। मैं उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो अब आगे बढ़ते हैं। आपको Fortuner और XUV700 दोनों में ही वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट मिल जाएगा। ये सब जो अभी दिया जा रहा है XUV700 में, ये सब पहले से ही Fortuner में फुल्ली लोडेड हैं, लेकिन जो XUV700 में एक्स्ट्रा फीचर्स हैं वो मैं आपको आखिर में बताऊंगा, जो कि आपको Fortuner में नहीं मिल पाते, जिस वजह से XUV700 का क्रेज़ अभी ज़्यादा बढ़ने वाला है। दोनों ही गाड़ियों में आपको स्टार्ट स्टॉप बटन मिल जाएगा। साथ ही आपको दोनों ही गाड़ियों में जितने भी सीट्स हैं उन सब में एडजस्टेबल हेडरेस्ट भी दिए गए हैं। यहाँ पर एक चीज़ डिफर हो जाता है कि Fortuner में आपको 11 स्पीकर्स मिलते हैं, जो कि सिर्फ आपको 4 व्हील ड्राइव ऑप्शन में ही मिलेगा, जबकि XUV700 में आपको 12 स्पीकर्स दिए गए हैं, जो कि सोनी के हैं, क्योंकि इसके साउंड और भी अच्छा आने वाले हैं। तो इससे आप यह बोल सकते हैं कि XUV700 में अच्छे स्पीकर्स दिए गए हैं। और इसमें अभी तक बताया नहीं गया है कि ये सिर्फ 4 व्हील ड्राइव में होगा या फिर 2 व्हील ड्राइव में भी आपको अवेलेबल होगी। Fortuner में आपको डुअल जोन एसी मिल जाते हैं, जो कि अभी XUV700 में भी आपको सेम मिलेगा। 8 इंच का आपको Fortuner में इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है, जबकि XUV700 में इंफोटेनमेंट सिस्टम और इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दोनों को मिलाकर ही 10.25 इंचेस की आपको स्क्रीन मिल जाती है। सेफ्टी में आपको दोनों ही गाड़ियों में 7 एयरबैग्स मिल जाएंगे, Fortuner में भी और Mahindra XUV700 में भी। दोनों में आपको ABS with EBD standard मिल जाते हैं। यहाँ Fortuner के लिए एक प्लस पॉइंट है कि इसमें आपको हिल डिसेंट कंट्रोल मिलता है, जो कि आपको XUV700 में नहीं मिल पाता। Fortuner में आपको रियर और फ्रंट दोनों के लिए ही सेंसर्स मिल जाएंगे, जो कि XUV700 में सिर्फ रियर के लिए दिया गया है। साथ ही इसमें बैक कैमरा तो आपको दोनों में ही मिलेगा। तो इन गाड़ियों में डिफरेंस तो बहुत है अपने अपने सेगमेंट्स के हिसाब से, क्योंकि आप पैसों के दम पे इसे सेगमेंट नहीं बोल सकते, लेकिन हाँ फीचर्स के तौर पे आप इसे सेगमेंट्स ज़रूर बोल सकते हैं, क्योंकि XUV700 में जैसे फीचर्स, इंजन और उसकी जो बॉडी टाइप है वो सेम टू सेम Fortuner की तरह ही नज़र आती है, जबकि Fortuner में कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स हैं तो कुछ कम फीचर्स हैं। और जो मैं आपको एक्स्ट्रा फीचर्स बताने वाला हूँ जो कि XUV700 को Fortuner से अलग बनाती है, वो है ड्राइवर ड्रॉसीनेस सिस्टम, जो कि आपको जब भी आप कार चलाते वक्त सो जाएंगे तो ये आपको अलर्ट करेगी, वो भी आपके लव्ड वंस के आवाज़ में। साथ ही जो XUV700 में हैंडल्स दिए गए हैं वो अलग है। इसमें आपको एड्रीनॉक्स मिल जाएगा, मतलब एड्रीनॉक्स ही इसे गाड़ी का इंटेलिजेंस है, आप उसे इसे गाड़ी का दिमाग भी समझ सकते हैं। और साथ ही इसमें आपको एडजस्टेबल सीट मिल जाएगा, लेकिन ये एडजस्टेबल जो सीट्स हैं वो अलग तरह से काम करते हैं। आप जैसे ही कार के अंदर एंटर करेंगे ये खुद ब खुद आपके सम्मान में पीछे हो जाएंगे, आप इसे वापस से आगे ला सकते हैं। तो ये आपके लिए स्मार्ट सीट्स हो गए हैं। दोनों ही गाड़ियों में लगभग सभी चीज़ें सेम मिल जाती हैं, लेकिन प्राइसेस का इसमें फिर भी बहुत ज़्यादा अंतर हो जाता है। आपको Fortuner 25 लाख से 30 लाख रुपीज़ तक की या 35 लाख रुपीज़ तक की मिलती है, इसका करेक्ट अभी मैं भी नहीं जान रहा हूँ, लेकिन जो टोयोटा Legender है वो आपको 38 लाख रुपीज़ तक की मिल जाती है, जबकि ये जो XUV700 है वो आपको 20 लाख तक की टॉप मॉडल मिल जाएगी, जो कि 13 लाख रुपए से लगभग चालू होगी। तो इस वीडियो में ज़्यादा कुछ नहीं था। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो आप प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए, चैनल को subscribe कीजिए, इसे लाइक कीजिए और share कीजिए। आपका एक लाइक मुझे मोटिवेट करता है ताकि मैं और ऐसे वीडियोज़ बनाता रहूँ। Thank you.